हेलो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी दोस्तों का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कोरोना के ऊपर एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे सबसे पहले कोरोना के बारे में। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, कोरोना के पूरी वर्ल्ड के अंदर आठ लाख से भी ज़्यादा संक्रमित हो गए हैं, जो व्यक्तियों की संक्रमित व्यक्तियों की संख्या है, और जिनमें से चार लाख संक्रमित व्यक्ति तो सिर्फ दस देशों में है। उनमें सबसे ज़्यादा संक्रमित जो व्यक्ति हैं अभी फ़िलहाल अमेरिका के अंदर है, जिनकी जिनके अंदर संक्रमित लोगों की संख्या एक लाख चौंसठ हज़ार तीन सौ उनसठ है, और इकतीस सौ से ऊपर बत्तीस सौ के आसपास अमेरिका के अंदर मौतें भी हो चुकी हैं। मतलब इस बीमारी से लोग मर भी चुके हैं और लगभग पाँच हज़ार पाँच सौ के आसपास लोग ठीक होकर अपने घर भी जा चुके हैं। वहीं उसके बाद दूसरे नंबर पर आता है इटली। इटली के अंदर एक लाख एक लाख सत्रह हज़ार के आसपास जो संक्रमित मरीजों की संख्या है और लगभग इनमें ग्यारह हज़ार पाँच सौ इक्यानवे मौतें हो चुकी हैं और चौदह हज़ार के ऊपर लोग स्वस्थ होकर, ठीक होकर पूरी तरह से अपने घर जा चुके हैं। उसके बाद स्पेन, चीन, जर्मनी, ईरान, फ्रांस, इंग्लैंड, स्विट्ज़रलैंड और बेल्जियम का नंबर आता है। तो दोस्तों, अगर अपन देश, हमारे देश इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर मंगलवार को सबसे ज़्यादा एक दिन में नौ मौतें हुई और लगभग सभी राज्यों में, उनतीस राज्यों में ये संक्रमण फैल चुका है और हमारे इन पूरे भारत देश के अंदर संक्रमित लोगों की संख्या पंद्रह सौ इकतालीस हो चुकी है और आज के दिन मतलब इकतीस जुलाई, सॉरी, इकतीस मार्च को जो संक्रमित नए केस आए हैं पूरे देश के अंदर एक सौ छप्पन और अभी तक पूरे देश में पैंतालीस लोगों की मृत्यु हो चुकी है, जिनमें से आधे से ज़्यादा मरीज डायबिटीज़ की बीमारी से ग्रसित थे और उनकी उम्र लगभग पचास से ऊपर थी। और नई मौतें हुई हैं जो इकतीस मार्च को वो नौ मौत नहीं हुई हैं। अगर बात करें हमारे राजस्थान की तो राजस्थान में एक इकतीस मार्च को चौदह नए रोगी मिले हैं, जिनमें से दस ऐसे रोगी हैं जिनको अभी फ़िलहाल ईरान से लेके एयर किया गया था, उनमें से दस तो वही हैं। और अपने राजस्थान की बात करें तो यहाँ पर कुल संक्रमित लोगों की संख्या है तिरानवे और कल जो इकतीस मार्च को चौदह लोग संक्रमित हुए थे और अभी तक तीन मौतें राजस्थान के अंदर हो चुकी हैं। तो दोस्तों, आप बात करेंगे जो हमारे डब्ल्यू एच ओ की जो रिपोर्ट है, डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि जो इस महामारी के दौरान सभी देशों को आपस में एक दूसरे की मदद करनी चाहिए और जो हमारी में जो स्वास्थ्य प्रणालियाँ हैं सभी देशों के पास इसकी कमी है, इसकी तेज़ी से मांग बढ़ रही है। गरीबी रेखा के लोग हैं, जो सामान्य वर्ग से के लोग हैं, उनको सबसे ज़्यादा प्रभावित कर रही है, क्योंकि उनके खाने दो वक्त की रोजी रोटी खाने में भी उनको समस्या का सामना करना पड़ रहा है और सबसे ज़्यादा ये लोग भी चपेट में आने वाले हैं। और उन्होंने बताया कि 2014 और 15 के दौरान जो इबोला प्रकोप हुआ था उस और उससे पहले खसरा, मलेरिया, एचआईवी जैसे जो जिन्होंने बहुत ज़्यादा लोगों को अपनी मतलब मौत के गए पार कर दिया था, तो उससे भी ख़तरनाक होती जा रही है ये जो कोरोना वायरस है। तो इसके लिए उन्होंने कहा है कि सभी देश मिलकर एक मजबूत स्वास्थ्य प्रणाली का विकास करें। दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, सूचना एकत्रित कर रहे हैं, तो आप हमारे वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कीजिएगा। और आगे बात करते हैं, डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि इस महामारी ने सभी लोगों को जो स्वास्थ्य सेवा है उसको बारे में बतला दिया है कि किस देश की स्वास्थ्य सेवाएं कैसी हैं और हम किसी एकदम अचानक वाली महामारी से निपटने के लिए कितने तैयार हैं। तो इन्होंने कहा है कि सिस्टम का जो पतन हो रहा है वो बहुत ही ख़तरनाक है और हमें जो हमारी स्वास्थ्य सेवा है इनमें बहुत ही ज़्यादा गति से इनको विकसित करना पड़ेगा, वरना आने वाली जो परिस्थितियां हैं वो और भी बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हैं। और उन्होंने आवश्यक सेवाओं के कुछ उदाहरणों को शामिल किया है कि उन्होंने कहा है कि नियमित टीकाकरण, गर्भावस्था और प्रसव के दौरान देखभाल सही जो प्रजनन स्वास्थ्य सेवाएं हैं, युवा शिशुओं, बड़े वयस्कों की देखभाल, मानसिक स्थितियों के साथ साथ जो गैर संक्रामक रोग हैं उनका भी हमें उनसे पहले उनका इलाज, उनकी दवा जो वायरस आता है उनकी हमें खोज करनी चाहिए और उनकी दवा का महामारी या कोई बीमारी फैलने से पहले ही हम उससे निपटने के लिए तैयार रहें, ऐसी सुविधा हमें करनी चाहिए। और उन्होंने कहा है कि बहुत ही ज़्यादा प्रयोगशालाओं और रक्त बैंक जैसी जो सेवाएं हैं इनका विस्तार करना हर देश के लिए ये सबसे पहली बात करनी चाहिए। और तैयार जो सुव्यवस्थित और स्वास्थ्य तैयार स्वस्थ जो प्रणाली है आपातकाल स्थिति में जो आवश्यक सेवा प्रदान करती हैं, इससे जो प्रत्यक्ष जो मृत्यु दर है उसको सीमित किया जा सकता है और ये जिससे जो किसी बीमारी या महामारी है उससे हम निपटने के लिए पूरी तरह तैयार रहते हैं। और दिशा निर्देश में अप टू डेट जो जानकारी है रख उसको डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि हर देश डब्ल्यू एच ओ की जो अप टू डेट जानकारी है उसके दिशा निर्देशों का पालन करे और जनता के साथ लगातार पारदर्शी संचार बनाए रखें, जिससे जो मजबूत सामुदायिक व्यवस्था है वो बनी रहे और जो जनता की आवश्यक ज़रूरतें हैं उनको सभी देश उनकी पूर्ति करने पर भी ध्यान दें। तो दोस्तों, ये थी डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।